2018 को वेलकम करने से पहले हमें याद आता है 2017, जो पूरा साल आर्थिक बदलाव के दौर से गुजरा और इन आर्थिक बदलावों के बाद हमें यह जानने की ज़्यादा उत्सुकता होगी कि अब आने वाला साल हमारे लिए कैसा होगा। इसी पर हम आज बात करने के लिए हमारे साथ MP News के साथ मौजूद हैं Institute of Chartered Accountants of India के प्रेसिडेंट नीलेश जी। उनसे हम जानना चाहेंगे कि आने वाला साल किस तरह से आम लोगों के लिए रहेगा और आर्थिक दृष्टि से कितने बदलाव हमको और आने वाले समय में देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं MP News पे नीलेश जी का स्वागत करना चाहूँगा और उनसे पहला सवाल ये पूछूंगा कि जो बीता साल था जिसमें डीमोनेटाइजेशन के अलावा जीएसटी जैसे बड़े मामले सामने आए, वहीं रेरा कानून भी सामने आया है, इसके बाद अब जो आने वाला साल है वो हमें किस नज़रिए से दिखाई देता है?
बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। गए साल एक डेढ़ साल में इतने सारे फाइनेंशियली बदलाव आए हैं, जैसे आपने बताया जीएसटी आया हुआ है, डीमोनेटाइजेशन, रेरा, बेनामी लॉ, तो बहुत सारे बदलाव हुए हैं और ये सारे बदलाव देश के लिए बहुत ही अच्छे हैं। इंसॉल्वेंसी लॉ आया हुआ है, तो ये बदलाव बहुत अच्छे हैं। नए कायदे, बड़े कायदे हैं, तो उसको स्मूथ इंप्लीमेंट थोड़ा टाइम लग रहा है। तो जितने भी सुझाव है गवर्नमेंट एक्सेप्ट कर रही है, हमारे जितने भी सुझाव है ग्रेजुअली सब एक्सेप्ट करके तो इसका इंप्लीमेंट स्मूथ हो। मेरे हिसाब से 2018 साल बहुत ही अच्छा रहेगा कि बड़े-बड़े कायदे के फेरबदल हो गए साल साल भर अठारह महीने में, और ये जो फेरबदल हुए इसके जो इम्प्लीमेंटेशन इस साल में अच्छा होगा, स्टेबल होगा और इससे देश की बहुत उन्नति होगी, ऐसा मेरा अभिप्राय है।
जी, सबसे बड़ा मुद्दा मैं जो जानना चाहूँगा कि जीएसटी है, जीएसटी को लेकर अभी तक असामंजस्य की स्थितियां बनी हुई है। जीएसटी जो है वो आज भी लोगों की समझ से ऐसा बना हुआ है कि लोग उसे, व्यापारी लोग जो हैं वो समझ नहीं पा रहे हैं। तो आप किस नज़रिए से देखते हैं जो सीए जीएसटी का जो कानून है लागू किया गया है, उसमें आने वाले समय में किस तरह से जो प्रभाव है हमारे देश पे वो देखने को मिलेगा?
एक तो मैं थोड़ा क्लैरिफाई कर दूं, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जीएसटी को लेकर सीए के बारे में कुछ नहीं बताया था। उन्होंने डीमोनेटाइजेशन के लेके दो तीन जो हमारे एग्जाम्पल हुए थे, वो एग्जाम्पल में हमने छः महीने में उनके सामने एक्शन लिया। डीमोनेटाइजेशन में जो हमारे गलत एडवाइस दे रहे थे। जीएसटी का इतना बड़ा ये कायदा हुआ है कि जैसे एक सेंट्रल गवर्नमेंट, उनतीस स्टेट स्टेट गवर्नमेंट और दो यूनियन टेरिटरी, बत्तीस लोग एक कायदा लेके आते हैं, तो उसमें थोड़ी इनिशियल तकलीफ होनी तो स्वाभाविक है। और ये एक ये लॉ में खासियत ये थी कि अपने जैसे लॉ इवॉल्व हो रहा था और उसका इम्प्लीमेंटेशन हुआ, उसमें टाइम ही नहीं था। जैसे तीस जून तक बदलाव आ रहे थे और एक जुलाई से इम्प्लीमेंट हो गया, तो नई प्रोफेशनल के पास, नई बिजनेस इंडस्ट्री इतना टाइम था कि लॉ समझ के उसको सही सही से इम्प्लीमेंट करें। सिर्फ यही नहीं, एक जुलाई के बाद भी जितनी तकलीफें आ रही थी तो गवर्नमेंट लॉ बदलते जा रही है और वो उसको आसान करने के लिए, और हम भी उसमें काफ़ी सुझाव दे रहे हैं। तो आज अभी तक लॉ स्टेबल नहीं हो, जब तक लॉ स्टेबल नहीं होता उसमें स्वाभाविक है कि थोड़ा बहुत टीथिंग ट्रबल होगा। तो ये टीथिंग ट्रबल के देखते हुए, पर अभी काफ़ी सारा स्टेबलाइज हो गया, अभी कोई तकलीफ नहीं है।
और और भी बदलाव आएंगे उसमें, तो तीन छः महीने के अंदर ये सब सेटल हो जाएगा, फिर इसमें बहुत स्मूथ रोल आउट हो जाएगा। और वो हम सब गवर्नमेंट है, इंस्टीट्यूट है, प्रोफेशन है, एक ही डायरेक्शन में काम कर रहे हैं कि इसको हम कैसे स्मूथ इंप्लीमेंट करें और जो अभी तकलीफें आ रही हैं उसको कम कैसे उसको सुलझाएं।
जाते जाते आपसे एक आखिरी सवाल करना चाहूँगा कि अगले साल जो है सरकार बजट पेश करने जा रही है और ये हो सकता है चुनाव के पहले का बजट हो, ऐसे में आप लोगों से भी सुझाव मंगाए गए हैं सरकार ने, तो किस तरह के सुझाव आप सरकार के सामने देने जा रहे हैं?
हमने ऑलरेडी चार दिसंबर को हमारी मीटिंग हुई है अपने सरकार के साथ में, काफ़ी सारे हमने सुझाव दिए हैं कि इनकम टैक्स में क्या बदलाव करना है और इनडायरेक्ट टैक्स में जो जीएसटी का तो अलग से चल ही रहा है, पर जीएसटी के अलावा भी जो पुराने लॉज हैं, एक्साइज ड्यूटी है, सर्विस टैक्स, उस सब में भी क्या जो पुराने केसेस चल रहे हैं उसको कैसे जल्दी से समेट ले, बहुत सारे सुझाव दिए और इनकम टैक्स में भी काफ़ी हमने सुझाव दिए हुए हैं।
सर बिल्कुल, एक सवाल और था आखिरी जाते जाते हमारे दर्शकों के लिए कि निवेश के हिसाब से वो आने वाला जो साल है वो उनके लिए कैसा रहेगा और किस सेक्टर में उनको निवेश पर ध्यान देना चाहिए?
मैं कैपिटल मार्केट से नहीं हूँ, एक ही कहूँगा कि आज एक साल का तो हमें पता नहीं, बट लॉन्ग टर्म आज पूरे वर्ल्ड का ग्रोथ होना, इंडिया का ग्रोथ होगा तो ही वर्ल्ड का ग्रोथ होगा। तो लॉन्ग टर्म अपने इंडिया में निवेश करने में कोई हर्ज नहीं। शॉर्ट टर्म पता नहीं कभी कोई ऑयल के प्राइस बढ़ गए, ये कम गया, तो ऊपर नीचे मार्केट के ऊपर नीचे तो होते ही रहता है। बट इंडिया में निवेश करना और इंडियन मार्केट्स में निवेश करना, that will be good long term basis पे। शॉर्ट टर्म भगवान जाने क्या हो सकता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए India will grow and we will grow.
जी बिल्कुल, धन्यवाद। ये थे हमारे साथ Indian Institute of Chartered Accountant के प्रेसिडेंट नीलेश जी, और इन्होंने जो हमारे देश की आर्थिक स्थिति है इसको लेकर कई सारी बातें बताई और जो आने वाला नया साल है 2018 उसमें हमारे देश में किस तरह से आर्थिक बदलाव हमें देखने को मिल सकते हैं उस पर भी उन्होंने अपनी जानकारी दी। फिलहाल हमें इजाज़त दीजिए। कैमरा पर्सन धर्मेंद्र यादव के साथ Shardul Rathore, MP news, Indore.